चौथी पार जीत हासिल की अबू आसिम आजमी ने? कहीं कहीं कहा जा सकता है एक डर सा बना हुआ था तमाम दिगत चुनाओ लड़ रहे थे लेकिन क्या कुछ चला कि अबू आसिम आजमी साब चौती बार जीत गए अबू आसिम साब चौती बार इसलिए जीत गए के जनता के बीच में प्यार भी था कैंडिटेटी भी बहुत खड़े थे उसके बीच में M.I.M. पार्टी ने अच्छा परफॉमस किया तो M.I.M. ने जब अच्छा परफॉमस करने के बार जब इन लोगों को बाकी के लोगों को ओट नहीं मिला तब जाकि अपनी समाजवादी पार्टी को ओट मिला है और जनता ने प्यार बताया है और उनको चौती बार जीताया है मान खुर्ट का ये लल्लू भाई कंपाउंड का इलाका है वोटो की गिंती यहां जारी थी वोई हम आपको बगाना जाहेंगे लगातार जो चौती बार जो एक रिकॉर्ड रहा है अबू आसिमाजवादी पार्टी के बिधायक रहे हैं आज चौती बार जीते हुए नजर आ रहे हैं अगर वोटो का परतिस्त देखा जाए तो 2009 से जो लगातार जो देखा जाए लगातार इनकी बढ़त हासिल रही है 2009 की बात करें या 14 की बात करें या 19 की बात करें एक जो परसंटेज जो होता है ओटो का वो लगातार भारी बतों से जीते रहें वही आज चौथी बार इनकी जीत हो रही है इस सिलसिले में तमाम लोग यहां उनके जो मानने वाले हैं वो उनके बीच नजर आ रहे हैं यह नज कहा जा सकता है कि जलसा दिखाई दे रहा है जन्मानस दिखाई दे रहा है जो कि ठमने का नाम नहीं ले रहा है यह है मानखुर्ट सिवाजी नगर कहे ललो भाई कमपाउंड का इलाका जहां ओटो की गिंती की जा रही थी सुबह से ही और फिर एक बार चुनाओ जीते हुए की चल्चाना जाएं अब्वासिम आजबी के जीत पर आप क्या कहना चाहिए मैं यह कहूंगा कि अबू आसिम आजमी को जनता ने जिताया है और जन्टा ने पूरा अपना भरोसा है अबंगा दिखा दिया है कि आसिम बई जो काम पचास साल में करके दिखा दिए पंद्रा साल में करके दिखा दिए वो लोगों ने पचास साल में भी नहीं करके दिखा पाए इसलिए आसिम भाई को जनता ने चुना है और उनके काम के वज़े से चुना है कहीं कहीं कहा जा सकता है एक डर सा बना हुआ था तमाम दिगत चुनाओ लड़ रहे थे लेकिन क्या कुछ चला कि अबू आसिमाजमी साहब चौथी बार जीत गए अबू आसिम साहब चौथी बार इसलिए जीत गए कि जनता के बीच में प्यार भी था कैंडेटेटी भी बहुत खड़े थे उसके बीच में M.I.M. पार्टी ने अच्छा परफॉमस किया तो M.I.M. ने जब अच्छा परफॉमस करने के बार जब इन लोगों को बाकी के लोगों को ओट नहीं मिला तब जाके अपनी समाजवाधी पार्टी को ओट मिला है और जनत